नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशन चैनल में। आज हम सीखने वाले हैं पेट के इन्फेक्शन की दवा के बारे में कि जिसका नाम है नॉरमेट्रोजिल प्लस। तो इसकी डिटेल स्टडी करते हैं आज के लेक्चर में और जानते हैं कि किस तरह से यह मेडिकेशन अपना काम करता है, उसका कितना डोज देना होता है स्पेशली पेट के इन्फेक्शंस को ट्रीट करने के लिए, कि जिसके अंदर मेन जो सिम्टम्स होते हैं वो होते हैं कि पैचिस हो जाते हैं, बार बार आपको जो है वो लूज मोशन हो जाते हैं, डायरिया के सिम्टम्स होते हैं या फिर इंटेस्टाइन्स के अंदर इन्फेक्शंस होता है। तो उसकी डिटेल स्टडी करते हैं आज के लेक्चर में और जानते हैं ये मेडिकेशंस के बारे में कि जो पेट के इन्फेक्शंस को ट्रीट करती है। तो ऐसे ही समझे कि आपको डिटेल में सीखना है तो आप सीख सकते हैं मेडिसिन कोर्स के अंदर PHARMAROCKS के ऊपर। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाती है। अब आते हैं टॉपिक पे और समझते हैं नॉरमेट्रोजिल प्लस टैबलेट के बारे में। तो ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन की जिसको हम एंटीबायोटिक कहते हैं और उसके अंदर दो दवाइयों का कॉम्बिनेशन है। एक एंटीबायोटिक है कि जिसका नाम है ओफ्लॉक्सासिन की जो 200 मिलीग्राम जितना ये टैबलेट के अंदर प्रेजेंट है, और दूसरा जो हम मेडिकेशन देखें तो वो है ऑर्निडाजोल की जो 500 मिलीग्राम जितना ये टैबलेट के अंदर प्रेजेंट है। अब बात करते हैं उसके मैन्युफैक्चर की। तो लिकर फार्मास्यूटिकल जो है वो उसके मैन्युफैक्चर है कि जिसका हेडक्वार्टर्स जो है वो मुंबई में है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं उसके लेबल की हम यहाँ पे स्टडी करें तो ये जो है वो फिल्म कोटेड टैबलेट रहती है, शेड्यूल एच ड्रग रहती है कि जिसके कारण जब भी उसको रिटेल में बेचा जाता है तो प्रॉपर प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही बेचा जाता है। और सनसेट येलो एफसीएफ करके जो कलर है वो उसके अंदर जो है वो ऐड किया गया है। तो नॉरमेट्रोजिल प्लस जो है उसका ब्रांड नेम हो गया और उसका सॉल्ट कंटेंट की हम बात करें तो वो हो गए ओफ्लॉक्सासिन एंड ऑर्निडाजोल। तो ओफ्लॉक्सासिन की हम बात करें तो ये फ्लोरोक्विनोलोन्स क्लास का एक एंटीबायोटिक ड्रग है कि जो बहुत सारे बैक्टीरियल इन्फेक्शंस को ट्रीट करने के लिए यूज़ किया जाता है। और ये फर्स्ट जनरेशन फ्लोरोक्विनोलोन कहा जाता है कि जो आपके शरीर के अंदर हो रही बैक्टीरिया की ग्रोथ को कम करता है और समझो कि पेट में इन्फेक्शंस होता है, इंटेस्टाइन में इन्फेक्शंस होता है, तो उसको ठीक करने के लिए ये मेडिकेशन जो है वो यूज़ की जाती है। साथ ही उसके साथ जो कॉम्बिनेशन है में है वो है ऑर्निडाजोल है, तो वो भी एक पेट के इन्फेक्शंस में यूज़ की जाने वाली दवाई है कि जिसको एंटी प्रोटोजोअल ड्रग कहते हैं। और जो एमेबिक इन्फेक्शंस होते हैं कि जिसके कारण डायरिया के सिम्टम्स हो जाते हैं, ट्रैवलर्स डायरिया हो जाते हैं, आपको पैचेस हो जाते हैं, इंटेस्टाइन में इन्फेक्शंस हो जाता है, तो ये सभी कंडीशंस को ये ट्रीट करता है। और साथ ही साथ जो जियार्डियासिस की कंडीशन है, ट्राइकोमोनियासिस की कंडीशन है, अमीबायसिस की कंडीशन है, तो सभी जो पैरासाइटिक इन्फेक्शंस होते हैं कि जो परजीवी संक्रमण के कारण होते हैं कि मान लो किसी ने कॉन्टामिनेटेड फूड ले लिया है, ऐसा पानी पीने में आ गया है कि जो काफ़ी दूषित पानी था और उसके कारण आपको पेट में इन्फेक्शन हो गया है, तो ऐसे कंडीशंस को ट्रीट करने के लिए ऑर्निडाजोल जो है वो प्रिस्क्राइब की जाती है।
तो ये मेडिकेशन जो है वो कॉम्बिनेशन हो गई दोनों दवाई की, तो बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस को ये जो ठीक करती है। तो उसके लेबल के ऊपर आप यहाँ पे लाल लकीर देख सकते हैं, तो खास ये ध्यान रखना है कि प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही उसको जो यूज़ की हो, होता है। तो जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बताया कि ये जो है वो पेट के इन्फेक्शंस की दवा के तौर पे ज़्यादा यूज़ की जाती है, तो ये डायरिया को ट्रीट करती है, पैचेस की एक अच्छी दवा के रूप में यूज़ किया जाता है और इंटेस्टाइन के इन्फेक्शंस को ट्रीट करता है। उसके अलावा हम दूसरे हम देखें तो यूरिनरी ट्रैक में समझो कि इन्फेक्शंस हुआ है तो उसको ठीक करने के लिए भी ये नॉर्मेट्रोजल प्लस प्रिस्क्राइब की जाती है। इंटेस्टाइन में इन्फेक्शन है, रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन, गोनोरिया है, जेनिटल के इन्फेक्शन है, गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक के कोई इन्फेक्शन हुए। उसके अलावा आप देखें तो अमीबायसिस की कंडीशन है, जियार्डियासिस की कंडीशन, ट्राइकोमोनियासिस की एक टाइप का वजनल इन्फेक्शन है। उसके अलावा जो बैक्टीरियल वेजिनोसिस की कंडीशन है, इन्फेक्टेड गम्स मतलब कि मसूड़ों में सूजन आ गई है और वहाँ पे आपको काफ़ी दर्द हो रहा है, डेंटल एब्सेसिस की है या फिर एच पाइलोरी इन्फेक्शन है, तो ये सभी कंडीशंस को ठीक करने के लिए ये मेडिकेशन जो है वो यूज़ की जाती है। तो अब बात करते हैं उसके डोज की। तो एडल्ट के लिए डोज की हम बात करें तो ओफ्लॉक्सासिन का डोज रहता है 200 मिलीग्राम जितना दिन में दो बार, और ऑर्निडाजोल का भी सेम रहता है 500 मिलीग्राम दिन में दो बार। तो ये टैबलेट जो है वो पेशेंट दिन में एक ले सकता है या फिर दो ले सकता है, कि अगर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है तो दिन में दो टैबलेट भी खा सकता है, और समझे कि काफ़ी ज़्यादा सीवियर कंडीशन नहीं है तो ऐसे कंडीशंस में इन्फेक्शंस को कंट्रोल करने के लिए दिन में एक टैबलेट भी इनफ रहता है। तो डोज समझो कि पेशेंट समझो कि दिन में एक ही टैबलेट लेता है तो 24 फोर आवर्स का डिफरेंस रहेगा दो टैबलेट्स के बीच में, पर दिन में समझो कि दो टैबलेट ले रहा है तो एटलीस्ट 12 घंटे का आपको टाइम इंटरवल रखना जरूरी बनता है। चाइल्ड डोज की हम बात करें तो एडल्ट डोज से हाफ हो जाएगा, या फिर सिरप आप यूज़ करो उसकी तो 2.5 पॉइंट फाइव एम एल जितना सिरप जो है वो बच्चों को देनी चाहिए। अब उसके साइड इफेक्ट्स की हम बात करें तो ये लेने के बाद कुछ लोग डिजीनेस जैसा फील करते हैं, सिर दर्द हो जाना, स्टमक अपसेट हो जाना, नोज़े वॉमिटिंग हो जाना, भूख कम हो जाना, कुछ लोगों को डायरिया हो जाते हैं और ज़्यादा कि अगर उनको ये मेडिकेशन सूट नहीं करती। और सेकंड, कुछ लोगों को कॉन्स्टिपेशन भी हो जाता है कि अगर हाई डोज में खा लेते हैं, मेटालिक टेस्ट जैसा कुछ लोग फील करते हैं अपने माउथ के अंदर। प्रेगनेंसी के अंदर बात करें तो ये मेडिकेशन कैटेगरी सी के अंदर है, तो ये खास ध्यान रखना है कि प्रेगनेंसी में आपको उसको अवॉइड करनी है, बिकॉज एनिमल स्टडी के दौरान जो एनिमल्स के जो फीटस होते हैं उनके ऊपर उसकी हार्मफुल असर हो सकती है। बट सेम प्रॉब्लम जो है वो हो सकता है ह्यूमंस के अंदर भी, तो प्रेगनेंसी के दौरान ये मेडिकेशंस को आपको यूज़ नहीं करनी है, बिकॉज आपको सेफ साइड पे रहना है और ये मेडिकेशन को जो है वो आपको नहीं लेनी है। तो ज़रूर से गायनेकोलॉजिस्ट को कंसल्ट करना चाहिए। अगर प्रेगनेंसी में किसी को डायरिया होता है तो ज़रूर से आपके गायनेकोलॉजिस्ट को कंसल्ट करना चाहिए और वो जो आपको सजेस्ट करते हैं उसी के अकॉर्डिंग टू प्रेगनेंसी में मेडिकेशन लेनी चाहिए।
अब बात करते हैं ये मेडिकेशंस के वार्निंग्स या फिर कॉन्ट्राइंडिकेशंस की। तो अगर ये मेडिकेशन लेने के बाद किसी को चक्कर आने लगते हैं या फिर कोई बेहोश हो जाता है तो ऐसे कंडीशन में ये मेडिकेशन को यूज़ नहीं करनी चाहिए। ब्रीथिंग करने में डिफ़िकल्टी होती है, स्वेलो करने में लेकिन निगलने में दिक्कत आती है, या फिर सूजन आ जाती है पूरी बॉडी के अंदर, या फिर अचानक से चेस्ट पेन होने लगता है, तो ऐसे कंडीशन में आगे ये मेडिकेशन यूज़ नहीं करनी चाहिए और तुरंत आपके डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट को इन्फॉर्म करके दूसरा सेफ अल्टरनेटिव मेडिकेशन लेना चाहिए। कॉन्ट्राइंडिकेशंस की हम बात करें तो अगर किसी को डायरिया हुआ है, बट डायरिया होने का रीज़न है क्लोस्ट्रीडियम डिफिसिल बैक्टीरिया, तो ऐसे कंडीशन में ये मेडिकेशन यूज़ ना करें। डायबिटीज़ पेशेंट है और जिनका शुगर जो है वो लो रहता है, तो वो लोग ये मेडिकेशन को यूज़ ना करें। तीसरी कंडीशन कि आपके ब्लड के अंदर पोटेशियम की मात्रा कम है या फिर आपको थ्रेशोल्ड्स रहते हैं सीजर के, मतलब कि आपको मिर्गी के दौरे पड़ते हैं, एपिलेप्सी रिलेटेड किसी को प्रॉब्लम है, किसी को लंग्स, किडनी या फिर हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम है, या फिर वो ट्रांसप्लांट किया हुआ है, तो ऐसे कंडीशन में भी ये मेडिकेशन को यूज़ नहीं की जाती। फिर पेरिफेरल न्यूरोपैथी का कोई पेशेंट है, लीवर डिसीज़ का कोई पेशेंट है, फिर उसके अलावा किसी को एलर्जी हो जाती है नाइट्रोइमिडाजोल डेरिवेटिव्स कंपाउंड की, जैसे कि मेट्रोनिडाजोल की आपको एलर्जी है तो आपको ऑर्निडाजोल से भी एलर्जी हो सकती है। सिप्रोफ्लॉक्सासिन से एलर्जी होती है तो आपको ओफ्लॉक्सासिन या फिर नॉरफ्लॉक्सासिन से भी हो सकती है। तो ऐसे कंडीशन में आपको समझो कि एलर्जी है ये सब मेडिकेशंस की, तो उसको नहीं लेना चाहिए। फिर central nervous system related disease वाले कोई पेशेंट है, एपिलेप्सी के जो पेशेंट की जिनको मिर्गी के दौरे पड़ते हैं, मल्टीपल स्क्लेरोसिस के पेशेंट है या फिर लीवर डिसीज के पेशेंट्स को ये मेडिकेशन जो है वो नहीं दी जाती। तो ऐसे ही आप सीख सकते हैं डिटेल में किसी भी दवा के बारे में मेडिसिन कोर्स के अंदर PHARMAROCKS के ऊपर। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर जो वो मिल जाएगी। तो हमारा व्हाट्सएप नंबर है 9016312020। Good luck and all the best.